नमस्कार। अचानक कमर दर्द ये बड़ी समस्या आजकल देखी गई है और वो भी इसलिए कि हम वजन अचानक से ज़्यादा उठा लेते हैं और शरीर हमारा ठंडा होता है। ऐसे दर्द बहुत लोगों को, सौ में से एक व्यक्ति को ऐसा दर्द आता रहता है और ये दर्द इतना खतरनाक हो जाता है कि आदमी गिर तक जाता है। और यूथ में ये मैंने ज़्यादातर जो जिमिंग करते हैं और उसमें डेडलिफ्ट वगैरह लगाते हैं या हैवी वेट उठाते हैं, उनमें ये चीज़ भी ज़्यादा देखी गई है। ये दर्द कहाँ आता है? ये हमारा जो कमर के पीछे रीढ़ की हड्डी में नीचे लंबर एरिया का जो सात वर्टिब्रा होती हैं, एल फोर एल फाइव का जो एरिया होता है, वहाँ पर कट से आवाज आती है और फिर एकदम से कमर बैंड और वो व्यक्ति उठ भी नहीं पाता। ऐसी स्थिति में या तो देखिए अच्छे डॉक्टर से तो आपको सलाह लेनी चाहिए, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि अगर बड़ा डैमेज नहीं हुआ है तो ये मस्कुलर जो है ये पेन होता है और इसमें हम थोड़ा आराम करें और उसके दो तीन दिन बाद इसको चेकअप करवाएँ तो ज़्यादा बेटर होता है। उससे क्या है कि हमारे आ, कई पिक्चर्स क्लियर हो जाती हैं कि अब क्या होगा, क्योंकि जब भी कोई क्रैम्प आता है तो अचानक इतना हैवी दर्द होता है जैसे सब कुछ टूट फूट गया। लेकिन थोड़ा सा आराम करें और उसमें हल्की सी कुछ क्रियाएँ करें तो मुझे ऐसे लगता है कि उसका आराम में लाभ मिलेगा। तो कमर दर्द तो बहुत तरीके के होते हैं, कई जो है लंबे समय से चले आते हैं, कई उम्र के हिसाब से होते हैं, कई हड्डियों के कमजोर होने से होते हैं, कई झटके पुराने बचपन में झटके लगे हुए हैं कमर में, उसका दर्द जो है वो दोबारा ओपन हो जाता है। ऐसे बहुत सारे दर्द हैं, लेकिन ये अचानक का जो दर्द है इसके लिए आपको एक तो देखिए जब भी दर्द आ जाए, ऐसा दर्द आ जाए तो आराम करना बहुत जरूरी है। सीधा लेट जाएँ गद्देदार जगह पे बहुत आराम से धीरे धीरे। और दूसरी बात, एक दो दिन तो आपको लगेगा कि अब तो उठने की स्थिति नहीं, लेकिन धीरे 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 उठने का आपका हो जाएगा। उसमें जब आप लेटने को हो तो उस समय आपको क्या करना है, पहला तो लेटे लेटे अनुलोम विलोम प्राणायाम। देखिए मैं आपको बहुत पिन पॉइंट बात बता रहा हूं, अगर उसको उपयोग कर लेंगे तो लाभ होगा। तो सीधे सीधे लेट गए और लेट गए, अब उस समय डॉक्टर से तो राय ले लीजिए कि क्या पता कोई चीज टूट फूट ना गई हो, वो चीज जरूर है। अगर वो कह दे कि डॉक्टर कह दे कि कोई क्रैम्प है और कोई चीज टूटी फूटी नहीं है, तो फिर इसका मतलब है कि अब आप इसको ठीक कर सकते हैं। तो लेटे लेटे अनुलोम विलोम प्राणायाम, बाईं नासिका से श्वास लेना, दाईं से छोड़ना, दाईं से लेना, बाईं से छोड़ना, सीधा सिंपल अनुलोम विलोम पिछले वीडियो में ही मैंने आपको बताया है। सीधा लेटे लेटे करना है, आधा घंटा एक घंटा लेटे ही तो है, तो करना क्या है, अनुलोम विलोम करते रहिए, गर्म ठंडे का सेक होता रहेगा। मैं आपको गारंटी लेता हूं कि आप जब वो करेंगे तो आपको उस जगह जहां पर आपको डैमेज हुई है आपको फील होगा जैसे कुछ ऐसे ऐसे हिल रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है। ये अनुलोम विलोम बहुत चमत्कारी चीज है। तो वो लेटे लेटे करना है, उसमें कोई दवाई नहीं है, कोई चीज हम कर नहीं रहे, तो इतना अच्छा सा फील होगा, पहली चीज। दूसरा, आपको जब तीन, दो तीन दिन हो जाए, जब आपको ऐसा लगे कि अब मैं रिकवरी की तरफ जा रहा हूं, तो एक अच्छी क्रिया है जिसको आप कर सकते हैं और ये सामान्य कमर दर्द वाले भी कर सकते हैं। क्या है, पिलो जो है, ये, ये पिलो है, घर में सबको होता है, सबके पास होता है। तो जहाँ पर आपको दर्द है, कहाँ दर्द होता है? लंबर एरिया में। ये जो हमारा हिस्सा है, इस जगह ये दर्द रहता है। इस दर्द को ठीक करने के लिए इसके जस्ट नीचे हमें ये पिलो रखना है। बहुत सारे लोगों को तो ठीक भी होना लग जाएगा, क्योंकि ऐसे लोग जो कुर्सियों पर गलत बैठते हैं, ऐसे लोग जिनका खड़े होने का पोस्चर गलत है, उनको भी लगातार कमर दर्द रहता है, तो वो कारण उनका कोई ना कोई शरीर की गलत डायमेंशन है। तो आप ये ध्यान करें कि ये जब आप करेंगे तो 15-20 मिनट इसमें लेटे रहेंगे तो एक वो डायमेंशन सही होगी, तो आपको एक अच्छा फील होगा। देखिए, अगर 2% भी आपको अच्छा फील हो जाए तो आप समझ लीजिएगा आपका दर्द अब ठीक होने वाला है, ठीक होगा। तो आप अपने डॉक्टर खुद हैं, अपनी कुछ चीजें खुद सुधारें, खुद अपने आप को स्व-, स्वस्थ बनाएँ। इसमें आपको बहुत बड़ा पैसा बचेगा, बहुत बड़ी टेंशन बचेगी। तो ये हमारा कोई चीज बहुत बड़ी डैमेज हो जाए, देखिए उसका इलाज जो है हॉस्पिटल में है, दवाइयों से है, जो है वो है, लेकिन जो चीज सामान्य है उसको तो आप सामान्य तरीके से ठीक करिए। तो ये हमारा देखिए, अब यहाँ पर ये तकिया पीछे लगा लिया, इसके ऊपर ऐसे लेटना है। अब इसमें लेटे तो क्या हुआ, देखिए ये जो कमर है इसका कर्व आप देखिए, ये इस तरीके से कर्व आ गया। ये जो कर्व है ये इस कमर दर्द को धीरे धीरे आपको फील होगा। जिनको कमर दर्द हल्का फुल्का भी है, आप एक बार करके देखिएगा, आपको लगेगा जैसे किसी ने सपोर्ट दिया है और रीढ़ की हड्डी को हमें बहुत अच्छा, अच्छा सा फील होगा। कमर इसमें जो है इस तरीके से रहेगी, पैर सीधे। जिनका भारी शरीर है, स्टिफनेस बहुत ज्यादा है, शरीर में खिंचाव जो है बहुत ज्यादा आता है, तो वो सीधा पैर कर लीजिए। जिसका शरीर थोड़ा सा खुला हुआ है, जिसको लगता है कि मैं थोड़ा शरीर को खोल सकता हूं, एक्सरसाइज की हुई है, तो ऐसे पांव को मिला लीजिए और इस तरीके से एकदम ढीला छोड़ दीजिए शरीर को और आराम से ऐसे लेट जाइए। ये स्थिति आपको कमर के ऊपर बहुत अच्छा सपोर्ट देगी जिनको जबक आई हुई हो। जबक का मतलब जो कमर में झटका आया हो। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, ऐसे दर्द में हम लोग कई बार नो सीखिए लोगों के पास पहुँच जाते हैं जो हमारे आसपास मोहल्लों में होते हैं, जो लोग कहते हैं कि इसको झाड़ा देना आता है, इसका कोई उल्टा जामा पैदा हुआ है, उसका पैर जो है उससे हो जाएगा। मत जाइएगा ऐसे लफड़े में, ये दर्द ऐसी चीजों से ठीक होने वाला नहीं है। चणक जो होती है ऊपर वाला, वो जरूर एड़ी को, जो एक्सपर्ट आदमी होता है वो एड़ी से अच्छा सा दबा दे तो वो तो जरूर ठीक हो सकती है, लेकिन ये वाला दर्द आप कभी भी इसके साथ एक्सपेरिमेंट मत करिएगा। तो ये बस सिंपल सी क्रिया है जो इसको आराम देने के लिए है। मैं ऐसा नहीं कहता कि ठीक होगा, लेकिन ये भी हो सकता है कि 100 में से 50 लोगों को ठीक भी हो जाए, लेकिन आपको धीरे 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 ठीक होना शुरू होगा।
एक बार अगर अच्छी सी जबक आ गई, खतरनाक आपको खिंचाव आ गया, तो आप समझ लीजिएगा एक महीना आपको उसको रिकवरी में लगेगा ही लगेगा। और आपको ध्यान क्या रखना है, आगे झुकने वाला, आप आगे जो है वो वजनदार चीजों को ना उठाएं या झुके भी नहीं, आगे नहीं झुकना, थोड़ा सहारा लेके चलना, हाथ में कोई ना कोई ऐसा सहारा लीजिए जिससे कमर पे जोर ना आए। सीधा उठना बैठना नहीं है, अंग्रेजी कबोर्ड का यूज करना है। ये कुछ चीजों का आप ध्यान करेंगे। और सुबह सुबह फ्रेश होने के समय तो बहुत ज्यादा कईयों को हो जाता है क्योंकि वो हिंदी कबोर्ड पे जाते हैं तो उस समय कमर बहुत ज्यादा मुड़ जाती है और वो दर्द नया हो जाता है। तो आप अंग्रेजी कबोर्ड का यूज करना शुरू कर दीजिए जितने दिन कमर दर्द है। तो ये क्रिया आपने की, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा दिन में तीन बार आराम से लेटे लेटे करना है, आराम से कर सकते हैं। पैर जब यहां से थकना शुरू हो जाए तो पैरों को सीधा कर लीजिए, फिर ऐसे थोड़ा सा ऐसे पैरों को हिला लीजिए, फिर वापस कर लीजिए, ऐसा करते रहेंगे। पैरों को थोड़ा सा ऐसे हिला लीजिए, इससे ब्लड का सर्कुलेशन पैरों में भी रहेगा, आपकी कमर को भी अच्छा सुकून मिलेगा। ये जो पिलो लगा हुआ है इससे एक सपोर्ट भी रहेगा और कमर के ऊपर किसी प्रकार का कोई प्रेशर नहीं रहेगा। आपको लगेगा कि वाकई में मेरे एक अच्छा सा फील जो है। और जिनको कमर दर्द होने की वजह से आराम करना होता है उनके यहाँ पर भी जो है कब्ज होनी शुरू हो जाती है क्योंकि वो शरीर की क्रियाएं कर नहीं पाते। तो इसमें भी आपको सपोर्ट मिलेगा क्योंकि ये आंतें देखिए, आप ऊपर की ओर देखिए, ऊपर की ओर फैल गई आंतें, आंतें फैली है तो इनको जगह मिलेगी, जगह मिलेगी तो कॉन्स्टिपेशन कम होगा। तो ये बहुत सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूं जो अचानक आए दर्द में, कमर दर्द में आपको लाभ करेगा। तो ये स्थितियां आप अगर कर ले और ये करने के बाद अगर आपको लगे मैं बैठ सकता हूं, जब तो आप अनुलोम विलोम प्राणायाम बैठ के कर लीजिए। अगर आपको लगता है मैं बैठ नहीं सकता तो फिर लेटे लेटे यहीं पर भी अनुलोम विलोम कर सकते हैं। 20 मिनट, 25 मिनट, 30 मिनट तक अनुलोम विलोम करिए और यहीं लेटे लेटे पैर की जो अंगुलियां हैं उनको आगे पीछे भी हल्का सा, हल्का आप नीचे जो है वो थोड़ा कम लीजिए, पीछे जो है वो अपनी ओर ज्यादा खींचिए और पैर की अंगुलियों को इस तर, इस तरीके से ये क्रिया भी करिए। ये छोटी छोटी चीजें मैंने आपको बताई है जो कमर के ऊपर बहुत अच्छा इफेक्ट देगी। आपको लगेगा कि मेरे शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन चल रहा है। कमर दर्द होने पर आदमी बहुत डैमेज ऐसे महसूस करता है कि मैं अब क्या करूंगा, मेरा शरीर तो खराब हो गया, मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई, ऐसी फीलिंग आती है। तो ये चीजें तीन चार दिन बाद जब आप एकदम सामान्य सा महसूस करने लगे तब ये क्रियाएं और करते जाएंगे तो आपको और अच्छा फील होगा। तो ये सारी चीजें आपको लाभ दे ऐसी अपेक्षा मैं करता हूं। मुझे दीजिए इजाजत। Dr.Manoj Yogacharya को त्रिनेत्र टीवी के लिए त्रिनेत्र योग धाम से नमस्कार।